IPL 2023 31 मार्च से शुरू होने वाला है और ठीक उससे पहले KKR टीम को बहुत ही बड़ा झटका लगा है, क्योंकि KKR टीम के जो कैप्टन है shreyas iyer, वो चोटिल हो गए हैं। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो टेस्ट सीरीज चल रही थी, उस टेस्ट सीरीज के आखिरी मैच में अहमदाबाद में shreyas iyer चोटिल हो गए, जिस वजह से भारतीय टीम को भी नुकसान हुआ क्योंकि वो बैटिंग करने नहीं आ सके। और वहीं अगर बात की जाए IPL की, तो वहां पर KKR के लिए एक बहुत बड़ी टेंशन की बात है कि अगर वो IPL से पहले फिट नहीं होते हैं तो कौन करेगा कप्तानी। और कप्तानी के साथ साथ अगर सबसे बड़ा टेंशन है तो वो ये भी होगा KKR टीम मैनेजमेंट के लिए कि shreyas iyer सिर्फ कैप्टन ही नहीं है, बहुत अच्छे बल्लेबाज भी हैं, अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, टी ट्वेंटी में उनका रिकॉर्ड भी बहुत ही अच्छा है। तो ये सारी जो कमी है, इस कमी को कौन बल्लेबाज पूरी करेगा? अगर वो बाहर होते हैं तो कौन रिप्लेसमेंट करेगा shreyas iyer को? तो ये सबसे बड़ा टेंशन होगा। वहीं बात करें अगर कप्तानी की, तो कप्तानी के लिए अगर shreyas iyer उपलब्ध नहीं होते हैं पूरे IPL में, तो हो सकता है कि टीम में जो सबसे मेन खिलाड़ी हैं जिसकी बात की जाए वो है Andre Russell, जो लगातार टीम से जुड़े हुए हैं, कई सालों से टीम से जुड़े हुए हैं और अच्छे मैच विनर भी हैं, ऑलराउंडर हैं, बैटिंग भी अच्छी करते हैं, बॉलिंग भी अच्छी करते हैं, तो क्या उनको मिलेगा या nitish rana है उनको मौका दिया जाएगा? तो ये देखने वाली बात है। वहीं टीम में बात करें तो सुनील नारायण भी हैं, वो भी पुराने खिलाड़ी, एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं, तो किसको मिलेगी कप्तानी? KKR टीम में एक और एक्सपीरियंस खिलाड़ी है जिसे कैप्टनशिप का भी एक्सपीरियंस है, वो है टिम साउदी। वो अपने देश न्यूजीलैंड की तरफ से भी कप्तानी करते हैं, जो न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम है वो उनकी भी कप्तानी करते हैं, तो इसलिए उनके पास एक्सपीरियंस भी है कप्तानी का। तो क्या KKR सोच सकती है टिम साउदी की तरफ? तो एक बहुत ही बड़ी परेशानी होगी, उलझन होगी KKR टीम के लिए कि आखिर किसको कप्तान बनाया जाए। लेकिन जितने भी फैंस हैं या KKR टीम है वो सब यही सोच रहे हैं कि shreyas iyer जल्द से जल्द फिट हो जाए और वो उपलब्ध रहे पूरे IPL में और वहीं team india में भी, क्योंकि वो ऑस्ट्रेलिया के वनडे सीरीज से भी बाहर हो गए हैं और फिर उसके बाद वर्ल्ड कप होना है, तो वर्ल्ड कप में भी shreyas iyer का होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो अच्छे फॉर्म में भी है, तो उनका टीम में रहना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सब लोग यही उम्मीद कर रहे हैं कि जल्द से जल्द वो ठीक हो जाएँ और उनका चोट ज़्यादा गहरा ना हो। तो दोस्तों, क्रिकेट की ऐसी ब्रेकिंग न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करना भी ना भूलें और बेल आइकन जरूर दबाएं।